Hanuman jayanti का महोत्सव बड़ी धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है, लेकिन अगर दिल्ली की बात करें तो जहांगीरपुरी में अलर्ट जारी है। जो सुरक्षा व्यवस्था है वो पहले से ज़्यादा मुस्तैद कर दी गई है। इस वक्त मेरे साथ बातचीत करने के लिए डी सी पी जितेंद्र जी मौजूद हैं, आइए उनसे बात करते हैं। सर, क्योंकि सेंसिटिव इलाका है, दो हज़ार बाईस में जो हमने तस्वीरें देखी थी यहाँ पर पथराव हुआ था, उसके बाद जो लगातार hanuman jayanti होती है वहाँ पर सिक्योरिटी बहुत अच्छी होती है, इस बार क्या माहौल है और क्या कुछ तैयारियाँ की गई हैं?
Law and order point of view से संवेदनशीलता जो आपने बताया पहले के इस तरह का देखते हुए पर्याप्त मात्रा में सुरक्षा बल और लोकल पुलिस को तैनात किया गया है और पुख्ता इंतजाम किए गए हैं सुरक्षा के।
शोभा यात्रा के लिए क्या इजाज़त दी गई है, क्या लिमिटेड कर दिया गया है, क्या कुछ उस मामले में आप बताएंगे?
पूरे ज़िले में कई जगह प्रोग्राम हैं और जो स्पेसिफिक शोभा यात्रा है वो जो पिछले साल जिन जो रूट था वही रूट रहेगा अभी।
जी, यानी जितना लंबा रूट था करीबन एक करीबन पाँच सौ से एक किलोमीटर के बीच का था, तो क्या उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं किया गया है?
ऑर्गेनाइजर्स के साथ हमारी बातचीत हुई है और उनको बता दिया गया है जो भी गाइडलाइंस हैं और वो उसके साथ में अभी पालन पालन करेंगे उस चीज़ को।
क्या आपको अलग से पुलिस फोर्स की भी मदद लेनी पड़ी है इस पूरे सिक्योरिटी को ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म करने के लिए?
उसके लिए हमने आउटसाइड फोर्स कुछ पैरामिलिट्री फोर्सेस बुलाई हैं।
क्या वक्त रखा गया है सर शोभा यात्रा के लिए, क्या टाइम रिड्यूस किया गया है सुरक्षा व्यवस्था को देखते हुए?
आ, हर ऑर्गेनाइजर ने अपना अपना अलग अलग टाइम रखा है तो उनकी कन्वीनियंस के हिसाब से टाइम रखा गया है।
तो देखिए, बहुत शुक्रिया आपसे बात करने के लिए। आपको नजर आएंगे डी सी पी जितेंद्र मीणा जी, जो तस्वीरों के जरिए हम आपको एक बार दिखा देते हैं। यहाँ पर जो सुरक्षा व्यवस्था है वो पुख्ता कर दी गई है। दो हज़ार बाईस में शोभा यात्रा आपको याद दिलाएं, इसी रास्ते से जो शोभा यात्रा है वो निकाली गई थी। इस रास्ते में दो संगठनों के बीच जो पथराव है वो देखने को मिला था। कहीं ना कहीं उस स्थिति से बचने के लिए जो शोभा यात्रा है वो निकाली ज़रूर जाएगी, लेकिन पुलिस की ज़्यादा मुस्तैदी तैनाती दिखाई देगी। दिल्ली पुलिस के साथ साथ पैरामिलिट्री फोर्स भी इलाके में यानी कि जहांगीरपुरी में तैनात की गई है, जिससे कि कोई भी अशांति की घटना ना हो। लगातार देखिए आपको ऐसी पुलिस की गाड़ियां नजर आएंगी जो पुलिस के आला अधिकारी पेट्रोलिंग कर रहे हैं इलाके में और जायज़ा ले रहे हैं कि इस इलाके में कोई भी जो अव्यवस्था है वो देखने को ना मिले, अशांति देखने को ना मिले। हालांकि शोभा यात्रा की इजाज़त दी गई है, जितना वक्त मांगा गया है वो भी साइन किया गया है पुलिस की तरफ से। जितनी दूर की यात्रा लोग चाहते हैं करना वो भी उन्हें इजाज़त दी गई है, लेकिन पूरी सुरक्षा व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए। कैमरामैन अनिल के साथ जातिका सिंह, A B P news, Delhi.